नमस्ते दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आज हम बात करेंगे कि बुद्ध ग्रह बाकी सभी ग्रहों से तेज गती से सूर्य के चारों और क्यों करता है परिक्रमन क्या आप इसके गारे में जानना चाहेंगी तो बने रहिए हमारे साथ पहले बात करते हैं बुद्ध ग्रह की गती के बारे में बुद्ध ग्रह अपने मात्र 88 दिन में सूर्य के चारों और एक पूरा परिक्रमन पूरा करता है यह कारण है कि बुद्ध ग्रह बाकी सभी ग्रहों से तेज गती से सूर्य के चारों और चक्कर लगाता है इसका एक महत्वपूर्ण कारण है गुरुत्वा कर्शन बल बुद्ग्रह छोटा होने के कारण यह सूर्य के गुरुत्वा कर्शन बल को कम महसूस करता है और इसका परिनाम है कि यह सुनिश्चित रूप से सुन के चारों और जल्दी घूंता है रफिर बुद्ध ग्रह की पाथा की भी एक बड़ा कारण है इसका आर्थ है कि इसका पाथ सूर्य के चारों और अन्यमित है जिससे इसकी गती और तेज हो जाती है इससे हमें एक सफाई मिलती है कि बुद्ध ग्रह का यह तेज परिक्रमन सूर्य के क्रीब होने और छोटे आकार के कारण होता है यह दिखाता है कि हमारे सौर मंडल में हर ग्रह की अपनी अनूठी कहानी होती है इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब करना न भूले हम अगले वीडियो में मिलेंगे धन्यवाद और हमारे साथ बने रहें